दिवाली फोटो शूट के लिए हमें सबसे पहले अपने रूम को अपने घर को थोड़ा सा सजाना होगा ज्यादा मेरत नहीं लगेगी बस थोड़ी से हमें कुछ लाइट्स लगानी होंगी पीछे और आगे हम कुछ दिवाली वाला हमें फ्लेवर मिल सके भागी वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाली है तो आप जल्दी से वीडियो को लाइक जरूर कर दें और हम स्टब से पहला पोज तो यहाँ पर जैसे आप देख सकते हमने पीछे कुछ लाइट्स जगाई हैं यह LED फेरी लाइट्स और आगे हमने दिये जलाए हुए है तो दिये के पास सबसे पहले हमारे मॉडल को आकर बैठना है एक लेग को फोल्ड गरके और जो पोज होगा उसमें लुक होगी नीचे की तरफ और दोनों हादों से दिये को थोड़ सा पकड़ना है जैसे हम दिया जलाकर नीचे रखने वाले हैं तो दोनों हादों से दिये को हलका सा पकड़ना है तो इस तरह से हमारा होगा पोज अब हम lights को कर देते हैं off क्योंकि हम ये shoot दोपहर में कर रहे हैं तो हमें बाहर से बहुत ज़्यादा light मिल रही है तो हम lights को अपनी जो camera की lights से उसको off कर देंगे और camera angle को मैं थोड़ा सा tilt कर दूँगा Dutch angle style और इम speaker को click करते हैं बहुत ही बड़ी है तो second pose में guys बहुत ही simple चीज़ करेंगे हम अगर आपके पास सिरफ एक ही दिया अवेलेबल है तो आपने वो एक दिया को हाथ में पकड़ लेना है और किसी दिवार के पास या दर्वाजे के पास किसी partition के पास आप कहीं पर भी कर सकते हैं आपने बस दिया को दोनों हाथों से पकड़ कर अपने चेहरे को थोड़ा सा साइड में रखकर कैमरा में लुक देनी है यानि कि दिया पकड़ा हाथों में और फेस को थोड़ा साइड में रखकर तो third बोस में guys बहुत ही amazing चीज़ है जैसे दिवाली पर हमें लड़ू के डबे मिलते हैं, हमें मिठाईयों के डबे मिलते हैं तो हमने बस मिठाई के डबे को open करना है और उसके अंदर से कुछ लड़ू या बर्फी कुछ भी निकाल कर अपने हाथ में पकड़ लेना है और चेहरे पर एक प्यारी सी स्माइल करके कैमरा में हमने लुक देनी है अब हम लाइट्स को आफ करके फोडर को क्लिक करते हैं बहुत इवड़िया तो इस नेक्स्ट पोस गे लिए हमें कुछ रंगोली बनानी है तो हम एक स्टेंसिल लेकर रहे थे यह रंगोली स्टेंसिल होती है इसके अंदर हमने कलर्स को फिल कर दिया था तो यह बहुत इवड़िया रंगोली बन जाती है और इसके चार और हमने दिये जला दिये थे तो इसमें पोस कैसे करना है इसमें simple हमारे model को आकर नीचे लेट जाना है दोनो arms को fold करके सिर उसके उपर रख लेना दोनो arms को fold करके सिर उसके उपर और इसमें भी जो camera angle होगा थोड़ अशम Dutch angle style में रखेंगे tilt करके, अब lights को key off and pick को करते हैं click बहुत खूब अब चलते हैं हमारे next pose की तरफ इसमें same rangoli का concept ही रहेगा लेकिन इसमें आपने बस एक leg को fold करके बैठ जाना है और जो आपका हाथ होगा वो अपने ऐसे acting करनी जैसे आप rangoli बना रहे हैं और look आपकी उपर की तरफ और camera angle भी उपर की तरफ ही होगा हम किसी चीज के उपर चाड़ सकते हैं जैसे मैं यहाँ पर अभी cooler के उपर चाड़ रहा हूँ अब हम lights को off करके photo को click करते हैं बहुत इवडिया तो कैजिए थे आज के दिवाली poses जो मुझे उमीद आपको बहुत ही अच्छे लगे होंगे सबसे अच्छा pose झाड़ को बहुत हैं